प्रिय विद्यार्थी साथियों, मध्यप्रदेश उच्च न्यायालय की चतुर्थ श्रेणी की भर्ती के लिए जब आप इंटरव्यू देने जाएंगे तो आपको अपने साथ कुछ दस्तावेजों की स्वप्रमाणित फोटोकॉपी ले जानी होगी। अनेक विद्यार्थी डाक्यूमेंट्स को स्वप्रमाणित करने का सही तरीका नहीं जानते हैं। इस वीडियो में हम आपको यही बताने जा रहे हैं कि आप अपने डाक्यूमेंट्स को ठीक ढंग से कैसे स्वप्रमाणित करें। इसे आप समझ लीजिए। स्वप्रमाणित करने की प्रक्रिया आपको इस इंटरव्यू के साथ ही जीवन के हर मोड़ पर काम में आने वाली है। यदि आपने अभी तक आपके उज्जवल करियर की राह के सच्चे और निस्वार्थ साथी करियर एडवाइस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो यह कार्य तुरंत कर दीजिए और बेल आइकॉन भी पुश कर दीजिए। आइए हम सबसे पहले देख लें कि उच्च न्यायालय द्वारा जारी किए गए नोटिफिकेशन में किन डॉक्यूमेंट्स की स्वप्रमाणित प्रतियां चाही गई हैं। आप स्क्रीन पर नोटिफिकेशन का यह हिस्सा देखिए। इसमें लिखा है कि अर्हकारी समस्त प्रमाण पत्रों की स्वप्रमाणित फोटोकॉपी, मूल पहचान पत्र की स्वप्रमाणित फोटोकॉपी, ऑनलाइन फॉर्म की स्वप्रमाणित फोटोकॉपी, प्रवेश पत्र की स्वप्रमाणित फोटोकॉपी। हमारी आपको सलाह है कि उक्त प्रमाण पत्रों के अलावा आप आवश्यकता अनुसार जाति प्रमाण पत्र, अनुभव प्रमाण पत्र सहित उन सभी प्रमाण पत्रों और दस्तावेज की भी स्वप्रमाणित फोटोकॉपी लेकर जाएं, जिनका आपने ऑनलाइन आवेदन पत्र भरते समय उल्लेख किया है। नोटिफिकेशन में आपसे स्वप्रमाणित डॉक्यूमेंट्स का केवल एक ही सेट लाने के लिए कहा है, परंतु बेहतर होगा कि आप दो सेट तैयार कर लें। क्या आप जानते हैं कि स्वप्रमाणित का अर्थ क्या होता है? आइए इसको अच्छे से समझ लेते हैं। इसमें दो शब्द हैं, स्व और प्रमाणित। स्व का मतलब होता है स्वयं और प्रमाणित का मतलब होता है सिद्ध या साबित किया हुआ। इसका अर्थ हुआ स्वयं के द्वारा साबित किया गया। जब हम किसी दस्तावेज यानी डॉक्यूमेंट या किसी भी बात को खुद प्रमाणित करते हैं तो यह कहा जाता है कि वह दस्तावेज स्वप्रमाणित है। हमारे किसी डॉक्यूमेंट्स की फोटोकॉपी को हम दो तरह से प्रमाणित करवाते या कर सकते हैं।
प्रथम, किन्हीं राजपत्रित या गजेटेड ऑफिसर के माध्यम से प्रमाणित करवाना और दूसरा, हमारे खुद के द्वारा प्रमाणित करना। आजकल अधिकांश मामले में स्वप्रमाणित यानी हमारे खुद के द्वारा प्रमाणित डॉक्यूमेंट्स ही मांगे जाते हैं। यह एक अच्छी बात है। अभ्यर्थी को राजपत्रित अधिकारी की तलाश में जाना नहीं पड़ता है और वह खुद ही इस कार्य को आसानी से संपन्न कर लेता है। अब हम जान लेते हैं कि स्वप्रमाणित करने का प्रभाव क्या होता है। ध्यान रखिए कि स्वप्रमाणित करना एक सामान्य क्रिया नहीं है, बल्कि बहुत बड़ी जवाबदारी का निर्माण करने वाला कार्य है। जिस डॉक्यूमेंट को आप स्वप्रमाणित करते हैं उसके बारे में आप यह मानते और कहते हैं कि उस डॉक्यूमेंट में लिखी गई सभी बातें सही हैं। फोटोकॉपी ठीक वैसी ही है जैसा कि ओरिजिनल डॉक्यूमेंट है। फोटोकॉपी में किसी भी तरह का कोई बदलाव नहीं किया गया है। यदि आगे चलकर ओरिजिनल डॉक्यूमेंट से मिलान करने पर फोटोकॉपी में कोई फेरबदल पाया गया तो न केवल नौकरी से निकाला जाएगा, बल्कि 400 बीसी का क्रिमिनल केस भी ऐसा करने वाले व्यक्ति के विरुद्ध दर्ज करवा दिया जाता है। तो आप भी स्वप्रमाणित करते समय ध्यान रखें कि ओरिजिनल डॉक्यूमेंट और फोटोकॉपी एक समान हो। एक बात और, स्वप्रमाणित को अंग्रेजी में क्या कहते हैं? स्वप्रमाणित का अंग्रेजी में मतलब है SELF ATTESTED। ध्यान से सुनिए और इसे ठीक से बोलने का अभ्यास भी कर लीजिए। SELF ATTESTED। अब हमें स्वप्रमाणित करने के संबंध में सभी सैद्धांतिक और आधारभूत जानकारियां प्राप्त हो गई है। आइए अब जान ले कि स्वप्रमाणित कैसे किया जाता है। सबसे पहले आप अपने डाक्यूमेंट्स की फोटोकॉपी करवा लीजिए। फोटोकॉपी को अच्छे से देख लीजिए कि वह ठीक से हो गई। कई बार फोटोकॉपी मशीन पुरानी होती है या फिर उसमें स्याही कम होती है, तो ओरिजिनल डाक्यूमेंट्स के कुछ हिस्से फोटोकॉपी में दिखाई नहीं देते हैं या फिर धुंधले और अस्पष्ट होते हैं। ऐसी फोटोकॉपी पर स्वप्रमाणित मत कीजिए। फोटोकॉपी साफ सुथरी और स्पष्ट होना चाहिए। सामान्यतः स्वप्रमाणित फोटोकॉपी के सबसे निचले हिस्से पर करना चाहिए। आखिरी में जो स्पेस होता है वहां पर आप स्वप्रमाणित कीजिए। इसका अर्थ यह होगा कि ऊपर जो भी तथ्य और सूचनाएं प्रदर्शित हो रही हैं उन सभी को आप स्वप्रमाणित कर रहे हैं। कभी-कभी फोटोकॉपी के आखिरी में जगह नहीं होती है, तो ऐसे में यथासंभव निचले हिस्से में स्वप्रमाणित कीजिए।
आप स्वप्रमाणित करते समय इनमें से कोई से भी शब्द सबसे पहले लिखिए। स्वप्रमाणित, स्वयं के द्वारा प्रमाणित, SELF ATTESTED। ध्यान रखिए, इनमें से कोई एक शब्द समूह का ही उपयोग करना है। बेहतर होगा कि आप स्वप्रमाणित शब्दों का प्रयोग करें, क्योंकि हाईकोर्ट के द्वारा जारी नोटिफिकेशन में इन्हीं शब्दों का प्रयोग किया गया है। स्वप्रमाणित लिखने के बाद आप उसके ठीक नीचे अपने पूर्ण हस्ताक्षर कीजिए। हस्ताक्षर के साथ आप तारीख लिखिए। जिस तारीख को आप स्वप्रमाणित कर रहे हैं वह तारीख आप लिख दीजिए। हस्ताक्षर के ठीक नीचे ब्रैकेट या कोष्ठक में अपना पूरा नाम लिखिए। अब हम प्रैक्टिकल और उदाहरण के द्वारा स्वप्रमाणित किए जाने की प्रक्रिया को एक बार और अच्छे से देखकर समझ लेते हैं। स्क्रीन पर देखिए, यह मेरी एमलिब की मार्कशीट की फोटोकॉपी है। यह फोटोकॉपी एकदम साफ सुथरी है। अंत में खाली जगह है। मैंने सबसे पहले स्वप्रमाणित लिखा है, उसके नीचे हस्ताक्षर करके तारीख लिखी है और अंत में कोष्ठक में मेरा नाम लिखा है। यह मेरी एक अन्य मार्कशीट है। इसमें अंत में स्पेस नहीं है, अतः बीच के खाली स्थान पर मैंने स्वयं के द्वारा प्रमाणित लिखकर हस्ताक्षर किए हैं, तारीख लिखी है और नाम भी लिखा है। अब यह देखिए, यह मेरी पीजीडीसीए की अंक सूची है। इसमें भी बीच की खाली जगह पर मैंने पहले अंग्रेजी में SELF ATTESTED लिखा है, उसके नीचे हस्ताक्षर और फिर अंग्रेजी में ही नाम भी लिखा है। यदि आप अंग्रेजी में लिखना चाहते हैं तो स्पेलिंग का विशेष ध्यान रखिए। SELF ATTESTED की सही स्पेलिंग होगी S E L F A double T E S T E D. आप समझ गए हैं कि स्वप्रमाणित करना क्या होता है और यह क्यों तथा कैसे किया जाता है। कोई भी डाउट हो तो कमेंट बॉक्स में लिखिए। आपको यह वीडियो भी पसंद आया होगा। चतुर्थ श्रेणी सीरीज का यह तेईसवां वीडियो है। यदि आपने इसके पहले के बाईस वीडियो नहीं देखे हैं तो अवश्य ही देख लीजिए। पिछले वीडियो की लिंक्स डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई हैं। जब तक आपका इंटरव्यू नहीं हो जाता है तब तक यह श्रृंखला जारी रहेगी।
निराशावादी और भ्रम फैलाने वाले लोगों से दूर रहिए, अपने आप को तैयारी में लगा दीजिए। मेहनत रंग लाती ही है, आज नहीं तो कल सफलता हाथ आती ही है। बेहतर कल के लिए आज ही जुड़िए करियर एडवाइस यूट्यूब चैनल से। ऐसे ही उपयोगी वीडियोस के लिए चैनल को तुरंत सब्सक्राइब करें, बेल आइकॉन भी पुश करें। हमारी मेहनत बनेगी आपकी सफलता का आधार। Best of luck.